अंतराष्टा योग दिवस किस दिन मनाया जाता है? उप्सन A 21 जनवरी, उप्सन B 21 जोन, उप्सन C बेसमार्च या उप्सन D 25 अप्रेल सही जवाब है उप्सन B 21 जोन दुनिया वर में किस जोन को अंतराष्टा योग दिवस मनाया जाता है? यो कि अभ्याद से ना सिर्फ सरीर मुख रोग मुख होता है बलकि मन को भी सानती मिलती है इबराहिम रहीसी किस देश के राष्टर पते चुने गए हैं? उप्सन A इरान, उप्सन B इराक, उप्सन C इसराइल या उप्सन D कुबेर सही जवाब है उप्सन B इराक इरान के कट्टर पंती नेता इबराहिम रहीसी ने राष्टर पते चुनाब में जीत हासिल कर ली है इबराहिम रहीसी का जनम साल 19-19 में इरान के दूसर सबसे बड़े सहर मशहद में हुआ था सही जवाब है उप्सन A दस करोड़ रुपे भारते क्रिकेट बोर्ड बी सीसी आई ने कोशन की है कि वे भारता ओलम्पिक शंग और खेल मंतरारे के अनुरोत पर उलम्पिक जाने वाले भारते दल की मदद के लिए 10 करोड रुपे देगा संग्यूत राष्ट्य के महासची पत पर किसे दुवारा से सर्व सम्मती से चुना गया है उप्सन A बान की मून उप्सन B डॉक्टर माइक रशायन उप्सन C एन्ट नियो गुडेरेस संग्यूत राष्ट्य महासवा ने 18 जून 2021 को पुर्तिकाल के पूर पदान मनती रहे उप्सन नियो गुडेरेस को फिर से महासची नुक्त किया है उनका दूसरा कारेकाल एक जन्वरी दोहर बाष्ट से सुरू होगा सही जवाब है उप्सन A सेफाली बर्मा भारते महिला बल्लेबाद सेफाली बर्मा ने इंगलेन के खिलाब चल रहे एक माट टैस मैच में इतियास रस्तिया है सेफाली बर्मा एक तरफ जहाँ डवली टैस मैच में सबसे ज़्यादा नन मनाने वाली भारते महिला बन गई तो वहीं दूसरी और डवली टैस मैच के दोनों पारियों में अर्थ सतक पारि खेलने वाली पहली किरिकेटर बन गई है कनाडा के प्रदान मंत्री जस्टिन टूंडरो ने देश के सुप्रिम कोट में पहले किस अश्वेद व्यक्ति और भारत वंसी को जच के रूप में नाम मिल क्या है सही जवाब है ऑप्शन A मैमूर जमाल भारत मूल के नियादीस मैमूर जमाल ने इतियास रज़ दिया है जमाल को कनाडा के उस्तम नियाले में नामित किया गया है इसके साथ ही बहुत देश के शीर्ट नयाले में नामित होने वाले प्रतम एश्वेत नयादीस हो गए है हाली में किस अफरिकी देश में 1098 कैरेट के दुनिया के तीसरे सबसे बड़े डायमेंड की खोच की गई है सही जवाब है ऑप्सन B बहुत स्वाना हाली में अमेरिका देश बहुत साना में 1098 कैरेट के दुनिया के तीसरे सबसे बड़े डायमेंड की खोच की गई है यह डायमेंड वर्स 1905 में दच्छिन अफरिका में खोचे गए एक तेसरे सो चैरेट कलीन डायमेंड और वर्स दोहर 15 में बहुत साना में ही खोचे गए गैरसन नो कैरेट डायमेंड के बाद दुनिया का तीसरे सबसे बड़े डायमेंड बन गया है विश्प शंगीत दिवस किस दिर मनाया जाता है? विश्प शंगीत दिवस किस दिर मनाया जाता है? विश्प शंगीत दिवस का आयन किया जाता है इस दिवस के आयोजन पर मुख्य उद्देश संगेत के माध्यम से सांती और सद्भावना को बढ़ा अबा देना है भारत और किस देश ने हाली में हाईडोजन टास्क पोर्स लॉंच किया है? सही जवाब है उप्सन A. अमेरिका यूएस इंडिया स्ट्रेजिक पार्टनर्सीप पोरम के अनुसवार भारत और अमेरिका ने स्ट्रेजिक क्लीन एनर्जी पार्टनर्सीप के तहक एक हाईडोजन टास्क पोर्स शुरू किया है जो भारत के उज्जय सुरुक्षा प्रियासों को बढ़ावा देगा सही जवाब है ओप्सन B दिल्ली अंतराष्टर योग दिवस पर दिल्ली में गली महलों तक योग को पहुचाने की विजन्स के साथ ध्यान और योग विज्जयान के अंदर की सुरुवात की गई है वैश्विक शान्ती सुन्चांक के पंदरवेश संकरण में 163 देशों की सूची में किस देश को दुनिया का सबसे शान्ती पिरिय देश गोशित किया गया है औप्सन A नेपाल, औप्सन B आइसलाइंड, औप्सन C भारत, या औप्सन D चीन सही जवाब है औप्सन B आइसलेंड, आइसलेंड को दुनिया का सबसे सान्ती पिरिय देश गोशित किया गया है इस उचांक में भारत को 135 अस्तान पराथ हुआ है संग्यूत राष्ट की तरब से जारी ताजा रिपोर्ट का नुशार, दोहर बीस में भारत दुनिया में सबसे ज़्यादा FDI हासिल करने वाला कौन सा देश बन गया है औप्सन A चोथा, औप्सन B पाँचवा, औप्सन C तीसरा, या औप्सन D पहला सही जवाब है औप्सन B, पाँचवा, महामारी के बीच भारत 2020 में सफे ज़्यादा FDI पाने वाला दुनिया का पाँचवा देश बन गया है पिछले साल देश में 400 आरब डोलर का FDI आया, सल 2019, हाली में कियन सरकान ने किन दो सरकारी बैंकों में 51% हिश्यदारी बेचने की घोशना की है औप्सन A, Central Bank of India और Indian Overseas Bank औप्सन B, Dena Bank और Yuko Bank औप्सन C, Punjab National Bank और Axis Bank सही जवाब है औप्सन A, Central Bank of India और Indian Overseas Bank प्राइवेट होने वाले दोनों बैंक, Central Bank of India और Indian Overseas Bank की शेर बजार में मार्केट वैल्यू इनकी शेर प्राइज के मताबिक 44,000 करोड रुपे है प्रदान मंत्री नेरिन मोदी ने अंतराश्टे योग दिबस के अपसर पर किस एप को लॉंच किया है प्रदान मंत्री नेरिन मोदी ने अंतराश्टे योग दिबस के मोगा पर एम योग एप लॉंच किया है इस एप में Common Yoga Protocol का दाहर पर योग प्रेस्क्षन के नई वीडियो दुनिया की अलगलग भाषों में उप्रद होंगे भारतन इस एप को विश्प स्वास्ता चंगठन के साथ मिलकर तयार किया है Center for Science and Environment द्वाराजारी Ease of Living Index दोहर बीस में किस सहर को भारत के सबसे रहने योग सहर के रूप में नामित किया गया है सई जवाब है ओप्शन D बैंगलोरू बैंगलोर के बाद चन्नाई, श्विमला, भूबनेश्वर और मुंबई करम से 35 सर्फसे स्टायरों के रूप में है